दोस्तो गाउं देहात की अपनी खूपसूर्ती होती है। दुनिया भर से करीब पच्पन लाख लोग एरिजोना आते हैं। मगर इसी में से एक गहरी खाई हुआसू कैनियन के पास सुपाई नाम का एक बहुत ही पुराना गाउं बसा हुआ है। यहां की कुल आबादी दो सो आठ है। यह गाउं जमीन के सधे पर नहीं बलकि ग्रैन कैनियन के भीतर करीब तीन हजार फीट की गहराई पर बसा है। पूरे अमेरिका में यह एकलौता ऐसा गाउं है जहां आज भी खतों को लाने और ले जाने में लंबा वक्त लगता है। मिर्जा गालब के दौर की तरहे यहां आज भी लोगों के खत खत्चर पर लाद कर गाउं तक पहुँचाए जाते हैं। खत ले जाने के लिए खत्चर गाड़ी का इस्तमाल कब शिरू हुआ यकीनी तोर पर कहना बहुत मुश्किल है। खत्चर गाड़ी पर United State Postal Service की महल लगी रहती है। सुपाई गाउं के तार आज तक शहर की सडकों से नहीं जोड़ पाई हैं। यहां तक पहुँचने का रास्ता बहुत उबर खाबर है। गाउं की सबसे नजदी की सडक भी करीब 8 मील दूर है। यहां तक पहुँचने के लिए या तो हेलिकॉप्टर की मदद ली जाती है या फिर खट्चर की। अगर हिम्मत हो तो पैदल चलकर भी यहां पर पहुँचा जा सकता है। सुपाई गाउं में Grand Canyon के गहरे राज छुपे हैं। यह गाउं चारों और से बड़ी और उंची चोटियों से गिरा हुआ है। गहरी खाई में छुपाई गाउं करीब 1000 साल से आबाद है। यहां पर अमेरिका के मूल निवासी Red Indian रहते हैं। गाउं में रहने वाली जंजाती का नामकरन गाउं की खोपसूर्ती की बुनियात पर हुआ है। हवा सुपाई का अर्थ है नीले और हरे पानी वाले लोग, यहां की लोग गाउं के पानी को पवित्र मानते हैं। मानिता है, यहां निकलने वाले फिरूजी पानी से ही इस जन्जाती का जन्म हुआ है. गाउं तक पहुँचने के लिए खारदाट ज़ाडियों के बीट से भूल भुलिया जैसी खाईयों से होकर गुजरन न पड़ता है. एसे उबर खाबर रास्ती से गुजरते हुए यह एहसास भी नहीं होता कि आगे स्वर्ग जैसी जगह का दीदार होने वाला है. गाउं पूरी तरह से ट्रफिक के शोर से आजाद हैं, घच्चार और घोडे गाउं की गलियों और पकडंडियों पर नज़र आते हैं. इस गाउं में भले ही शेहरों जैसी सुविधाई ना हो, लेकिन एक तसली बक्ष जिन्द की गुजानने वाली तमाम सभूलते हैं. यहां पोस्ट आफिस है, कैफे है, दोचर्च है, लॉज है, प्रैमरी स्कूल है, किरानी की दुकाने हैं. यहां के लोग आज भी हवासुपाई भाषा बोलते हैं. सेम की फली और मकई की खेती करते हैं. रोजगार के लिए लच्छेता टोक्रियां बुनते हैं और शेहरों में बेचने जाते हैं. टोक्रिया बनाना यहां का पानम पर एक विवसाय है. गाउं से शेहर को जोडने का काम खचर गाड़ियों से होता है. काउवालों की जरूरत का सामा इन खचर गाड़ियों पर ही लादकल लाया जाता है. कई सदियों से लोग इस अजीब औ गरीब ग यहां की कुदरती खुबसूरती और यहां की जिन्दगी देखने के लिए आते हैं. लेकिन यहां तक पहुचने के लिए सबी सेलानियों को हवासुपाई की ट्राइबल काउंसिल की अनुमती लेनी पड़ती है. परवरी महीनी से नवंबर तक सेलानी यहां के लोगों के सा आवास उठ रही है. सेलानियों के बड़ती तादात के कारण इन खचरों पर ज्यादा दवाप पढ़ने लगा है. इनसे जरूरत से ज्यादा काम लिया जा रहा है. साइस घोड़े और खचरों को सेहत को नजरंदाज कर बिना खाना पानी के आठ मील दूर तक चलाते रहते हाना कि ऐसा हर कोई नहीं करता. इसलिए हवास उपाई ट्राइवल कांसिल ने ऐसे साइंसों की टीम बना दी है, जो कारोबार में इस्तमाल होने वाली सभी जानकारी की देख भल करते हैं. ये एक से दस नंबर के पैमानों पर जानवरों को सेहत का सर्टिफिकेट देते हैं एरिजोना यूं तो सूखराज है. यहां की ग्रैन कैनियन में बारिश बहुत कम होती है. सालाना बारिश 9 इंच से कम रिकॉर्ड की जाती है. लेकिन यहां के 30,000 साल पुराने पानी के चश्मी कभी पानी के कल्लत नहीं होने देते. वेग्यानिक पता लगाने की कोशिश कर रही हैं कि इस रेगिस्तान इलाके में फिरोजी पानी के जन्ने इतने सालों से कैसे रमा हैं. पानी में ये फिरोजी रंग आखिर आता कहां से है. दरसल यहां की चट्टानों और जमीन पर चूना पत्थर प्रचूर मात्रा में पा राता है. यूरोपियों लोगों के अमेरिका आकर बसने से पहले हवासुपाई का रखबा लगभग 16 लाख एकड़ था. लेकिन इस इलाके के कुदरती जखीरे पर जब सरकार और सरहधी लोगों की नजर पड़ी तो उन्होंने यहां कब जकरना शुरू कर दिया. व्याप कैनियन को नाशनल पार्क सर्विस का हिस्सा बनाया. सरकारी योचना के तहट यहां के बहुत से लोगों को रोजगार मिला. लेकिन इसके बावजूद अपनी जमीन के लिए इनकी लड़ाई जारी रही. 1975 में राश्टपती रोजाल फोर्ड ने करार के तहट 1,85,000 एकर जम के तोर पर है. यहां के लोग अपनी सरकार खुद चलाते हैं. ट्राइबल काउंसल का चुनाव गाउं के लोग करते हैं और अपने कानून खुद बनाते हैं. हाल के सालों में हवा सुपाई पर सबसे बड़ा खत्रा सैलाप का मंट रा रहा था. 2008 और 2010 में यहां जबरदस्त बारिश हुई थी, जिसमें बहुत से सैलानी फंस गए थे. सुपाई को बाहर के इलाके से जोडने वाली पकडंडी भी पूरी तरह से तबाह हो गई थी. 2011 में यहां की लोगों ने एरिजोना के गवर्नर के साल अमेरिकी सरकार से आर्थिक मदद मागी. सरकार ने इन्हें क कि लोग मानते हैं कि वो अपने पूरवज़ों के घर में रहते हैं. यहां के ज़र्ने और जमीनों में उनके बुजर्ग वास करते हैं. लेहाजा वो यहीं रहेंगे. दोस्तों आपको हमारी जानकारी कैसी लगी हमें जरूर बताएं. और हमारे इस वीडियो को जादा से ज जादा लोगों को शेर कीजें और मिस्ट्री बस को सब्सक्राइब कीजें.